राम राम जी सारे ना, आपका अपना channel RK news update पर आपका स्वागत है। बात कराएंगे हरियाणा कौशल रोजगार निगम में नौकरी कैसे मिल सकती है। तो नौकरी लेने के लिए आपको क्या करना होगा, सबसे पहले तो आपको बता दें भाई, कैंडिडेट दो प्रकार के हैं, एक तो एक्सपीरियंस्ड और एक फ्रेश कैंडिडेट। तो एक्सपीरियंस्ड कैंडिडेट हैं या फिर फ्रेश कैंडिडेट हैं। Experience कैंडिडेट कौन से Experience वाले, हरियाणा कौशल रोजगार निगम Experience उसी को काउंट करता है जिनका जो है Experience गवर्नमेंट का है, मतलब कि कोई भी गवर्नमेंट बोर्ड हो या कॉरपोरेशन हो या फिर डिपार्टमेंट हो, जिन्होंने इसमें काम कर रखा है वही डिपार्टमेंट जो है काउंट किया जाता है। बाकायदा डिपार्टमेंट की तरफ से आपको Experience का सर्टिफिकेट मिलता है। उनको क्या करना है, तो Experience वालों को क्या करना है और फ्रेश वालों को क्या करना है, इसके बारे में बात करेंगे। और चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। तो यहाँ पे आपको बता दें भाई, जो भी जिसके पास कैंडिडेट के पास Experience है, चाहे बोर्ड का हो, डिपार्टमेंट का हो, कॉरपोरेशन का हो, उसके खातिर हरियाणा कौशल रोजगार निगम ने स्पेशल यो लिंक बना रखा है रजिस्ट्रेशन का, ठीक है। उसको यहाँ पर रजिस्ट्रेशन करना है, ठीक है। यहाँ पर देख सको हो, registered for only those candidate who had earlier worked with Haryana government, जिन्होंने हरियाणा हरियाणा गवर्नमेंट के साथ पहले काम किया हुआ है। अपनी फैमिली आईडी भर के स्टेप बाय स्टेप जो है यहाँ पर रजिस्ट्रेशन करना, जो जो जानकारी मांगेगा वो भर देनी है। आपका एक्स चौथा कॉलम में फोर्थ स्टेप जो आओगा उसमें आपका Experience की पीडीएफ मांगेगा, वो अपलोड करना है। और जिस डिपार्टमेंट में आपने काम कर रखा है वहाँ पर हरियाणा कौशल रोजगार निगम ईमेल कर देगा, मेल भेज देगा वहाँ पर कि इस कैंडिडेट ने काम कराया हुआ है या नहीं कराया हुआ है। अगर काम कर रखा है तो आपका जो डिपार्टमेंट, जिस डिपार्टमेंट में आपने काम कर रखा है वहाँ तो वो वेरीफाई हो जाएगा और फिर इसका जो रजिस्ट्रेशन आईडी आपने मिलेगी उस आईडी में दिखाने लग जाएगा कि कितने दिन का काम आपने कर रखा है। एक बार आपने दिखा भी दूँ किस तरीके का शो करेगा बाद में। तो ये आप देख सको हो इस तरीका का आपका जो है Experience वेरीफाई होने के बाद दिखने लग जाएगा। जैसे इस कैंडिडेट का एक सौ पैंसठ दिन का Experience है और इस तरह देख सको हो इस कैंडिडेट का तीन सौ इकहत्तर दिन का Experience है, इस तरीके का शो करेगा। और जिस टाइम डिपार्टमेंट तक डिमांड आ जाएगी उस टाइम मान के चलो आपका Experience है बेलदार का, जब बेलदार की पोस्टें निकलेंगी तो बेलदार के लिए जो है आपको पहले प्रेफरेंस मिलेगी और कैंडिडेटों से पहले आपको शॉर्ट लिस्टेड कर दिया जाएगा। आपका Experience है पीएन का, तो पीएन की जो लिस्ट जारी होगी उसमें या शॉर्ट लिस्टेड के मैसेज जारी होंगे तो आपने पहले प्रेफरेंस मिलेगी, चाहे आपकी फैमिली आईडी में इनकम कितनी भी हो, ठीक है। अब बात कर लेते हैं फ्रेश कैंडिडेटों के बारे में। तो फ्रेश कैंडिडेट तक बात करने के बारे में इससे पहले आपने एक जानकारी दे दिया, यह अपने फेसबुक ग्रुप है भाई, आप जुड़ सको हो, इसमें चौरानवे हज़ार कैंडिडेट जुड़े हुए हैं। यहाँ पर अपना हरियाणा कौशल रोजगार निगम की हर जानकारी मिलती रहेगी, आप इस ग्रुप में भी जुड़ सको हो। यहाँ पर सत्रह हज़ार कैंडिडेट जुड़े हुए हैं, देख सको हो एक बार ये आपने जो है लोगो देख लियो, उसके अनुसार आप जुड़ पाओगे।
आगे बात करें टेलीग्राम ग्रुप में आप कोई भी मैसेज कर सको हो, यो अपना टेलीग्राम ग्रुप है, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। यहाँ पर आप मैसेज कर सको हो, जो भी आपने जानकारी चाहिए हरियाणा कौशल रोजगार निगम के बारे में, जो भी पूछना है, अगर कुछ भी जानकारी आपने चाहिए तो यहाँ पर मैसेज कर सको, डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दे रखा है। ये बात कर लें फ्रेश कैंडिडेटा के बारे में, तो फ्रेश कैंडिडेटा का सिस्टम है भाई, फ्रेश कैंडिडेटा में सबसे पहले Experience वालों को तो सबसे पहले प्रेफरेंस मिला है, उसके बाद फ्रेश कैंडिडेटा में सबसे पहले काउंट करी जावा है फैमिली आईडी, ठीक है, फैमिली आईडी और सबसे बड़ी चीज़ है इसके अंदर है मुख्यमंत्री अंत्योदय परिवार उत्थान योजना या योजना और फैमिली आईडी की इनकम, जिसका इस योजना में नाम है, आपने मैंने पहले भी कई बार बता दिया होगा, उसकी सीधे सीधे पचास नंबर मिल जाए एक्स्ट्रा और चालीस मिल जाए उसकी फैमिली आईडी के, ठीक है। और इसमें वही परिवार शामिल आवा है इस योजना में जिसकी इनकम एक लाख तक कम है, जिसकी इनकम एक लाख से कम है वही जो है फैमिली इसमें काउंट करी जावा है। तो फ्रेश का तो नौकरी का एक के साधन है, सीधी बात आपने बता दूँ, या तो आपका मुख्यमंत्री अंत्योदय परिवार में नाम हो, या एक लाख से कम इनकम हो, या फिर एक लाख अस्सी हज़ार से अगर कम है, ज़्यादा पोस्टें होंगी तो आपका उसमें चांस रहेगा। एक लाख अस्सी हज़ार से कम इनकम है, बीपीएल राशन कार्ड वाला मैटर है तो कोई दिक्कत नहीं, अगर ज़्यादा पोस्टें आएंगी तो उसमें आपकी जो है काउंट कर लिए जाओगे, उसमें आपका सिलेक्शन हो जाएगा। अगर एक अस्सी तो ज़्यादा फैमिली इनकम है आपकी तो बहुत ही रेयर चांस है, बहुत ही रेयर चांस है कि आपका हरियाणा कौशल रोजगार निगम में हो जाए, क्योंकि आपको पता है एक लाख अस्सी हज़ार से कम इनकम वाले यानी बीपीएल राशन कार्ड लगभग अट्ठाईस उनतीस लाख है हरियाणा के अंदर, ठीक है। हाँ, भर्ती का फॉर्म जिसकी एक लाख अस्सी हज़ार से कम है वो ज़रूर भरें, ठीक है, जिसका भी एक लाख अस्सी हज़ार से कम है, जो फ्रेश भर्ती आती है HKRN के तहत आती हैं। देखो प्राइवेट के जो वैकेंसी आती हैं हरियाणा कौशल में वो आपकी इच्छा है, भरना चाहो ना भरना चाहो, लेकिन हरियाणा कौशल रोजगार निगम के तहत जो भर्ती आती हैं वो ज़रूर भरा करो, क्योंकि उसमें प्राइवेट वाला में और हरियाणा कौशल वाला में लगभग चार हज़ार का तीन हज़ार का सैलरी का डिफरेंस रहता है, ठीक है। तो वो जो फ्रेश भर्ती आती हैं हरियाणा कौशल के अंदर जो आती हैं उनको ज़रूर आप अप्लाई करें। तो फ्रेश के लिए यही है कि या तो आपका मुख्यमंत्री अंत्योदय परिवार में नाम हो, एक लाख से कम इनकम हो, या फिर एक अस्सी से कम इनकम है एक लाख अस्सी हज़ार से, तो आपके पास आईटीआई वगैरह हो, टेक्निकल क्वालिफिकेशन हो, तभी फ़ायदा है, अन्यथा आपको पता है कम इनकम वालों को उठाया जाता है इसमें, और मुख्य रूप से अंत्योदय परिवार वालों को। तो ये जानकारी आपके लिए रहेगी। कुछ विशेष जानकारी, अलग से जानकारी आपको चाहिए, टेलीग्राम ग्रुप में आप मैसेज कर सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं, आपको जानकारी प्रोवाइड करवा दी जाएगी। वीडियो आपने देखा, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।